स्वागत है आपका आदर्श क्रांती परिवाल में आज हम बात करेंगे भारत के प्रत्रम प्रधान मंत्री पंडित जवाहर लाल नहरू के बारे में पंडित जवाहर लाल नहरू का जन 14 नवंबर 1889 को इलाभाद में हुआ था उन्होंने अपनी प्रारंबिक शिक्षा अपने घर पर निजी शिक्षकों से प्राप्त की पंडरह साल की उम्र में वे इंग्लैन चले गए और हैरो में दो साल रहने के बाद उन्होंने कैंब्रिज विश्वी ज्यालेय में प्रवेश लिया जहां से उन्होंने प्राकृतिक विग्यान में सनातक की दिग्री प्राप्त की 1912 में भारत लोटने के बाद वे सीधे राजनीती से जुर गए यहां तक की छात्र जीवन के दोरान भी वेविदेशी रुकूमत के अधीन देशों के स्वतंत्रता संधर्श में रुची रखते थे उन्होंने आयरलेंड में हुए सिंपेन अंदोलन में गही रुची ली थी उन्हें भारत के स्वतंत्रता संग्राम में अनिवारियर रूप से शामिल होना पड़ा 1912 में उन्होंने एक प्रतिनीधी के रूप में बांकिपुर सम्मेलन में भाग लिया एवं 1919 में इलाहबाद के होम रूल लीग के सचिव बने 1916 में वे महात्मा गांधी से पहली बार मिले जिनसे वे काफी प्रेरित हुए उन्होंने 1920 में उत्तर प्रदेश के प्रताफगर जिले में पहले किसान मार्च का आयोजन किया 1922 के असहयोग अंदोलन के सिलसिले में उन्हें दो बार जेल भी जाना पड़ा पंडित नहरू सितंबर 1923 में अखिल भारतिय कॉंग्रेस कमेटी के महा सचिव बने उन्होंने 1926 में इटली, स्विच्जलेंड, इंगलेंड, बेल्जियम, जर्मनी एवं रूस का दोरा किया बेल्जियम में उन्होंने भारतिय राष्ट्रिय कॉंग्रेस के एक आधिकारिक प्रतिनिधी के रूप में व्रसल्स में दीन देशों के सम्मेलन में भाग लिया उन्होंने 1927 में मासकों में अक्तूबर समाजवादी क्रांती की दस्वी वर्षगांट समारों में भाग लिया इससे पहले 1926 में मदरास कॉंग्रेस में कॉंग्रेस को आजादी के लक्षे के लिए प्रतिबद्ध करने में नहरू की एक महत्वपून भूमिका थी 1928 में लखनव में साइमन कमीशन के खिलाफ एक जलूस का नित्रित्व करते हुए उन पर लाटी चार्ट किया गया था 29 अगस्ट 1928 को उन्होंने सर्वदलिय सम्मेलन में भाग लिया एवं वे उन लोगों में से एक जिन्होंने भारतिय सम्वेधानिक सुधार की नहरू रिपोर्ट पर अपने हस्ताक्षर किये थे इस रिपोर्ट का नाम उनके पिता श्री मोतिलाल नहरू के नाम पर रखा गया था उसी वर्ष उन्होंने भारतिय स्वतंत्रता लीग की स्थापना की एवं इसके महासचर बने इस लीग का मूल उद्देश भारत को ब्रिटिश सामराज्य से पुनरता हलग करना था उन्नीस सो उन्तीस में पंडित नहरू भारतिय राष्ट्रिय सम्मेलन के लाहोर सत्र के अध्यक्ष चुने गए जिसका मुख्यलक्ष देश के लिए पूर्ण स्वतंत्रता प्राफ्ट करना था उन्हें उन्नीस सो तीस माइनस पैंटीस के दौरान नमत सत्याग्रह एवं कॉंग्रेस के अन्य आंदोलनों के कारण कई बार जेल जाना पड़ा उन्होंने 14 फर्वरी 1935 को अलमोरा जेल में अपनी आत्म कथा का लेकन कार्यपूर्ण किया रहाई के बाद वे अपनी बीमार पत्नी को देखने के लिए स्विजलेंड गए एवं उन्होंने फर्वरी मार्च 1936 में लंदन का दौरा किया उन्होंने जुलाई 1938 में स्पेन का भी दौरा किया जब वहां ग्रह युद्ध चल रहा था विती और विश्व युद्ध शुरू होने से कुछ समय पहले वे चीन के दौरे पर भी गए पंडित नहरू ने भारत को युद्ध में भाग लेने के लिए मजबूर करने का विरोध करते हुए व्यक्तिगत सत्याग्रा किया जिसके कारण 31 अक्टूबर 1940 को उन्हें गिरफतार कर लिया गया उन्हें दिसंबर 1941 में अन्यनेताओं के साथ जेल से मुप्त कर दिया गया 7 अगस्त 1942 को मुंबई में हुई अखिल भारतिय कॉंग्रेस कमीटी की बैठक में पंडित नहरू ने एतिहासिक संकल्प भारत छोडोग को कार्यानवित करने का लक्षिनिर धारित किया 8 अगस्त 1942 को उन्हें अन्यनेताओं के साथ गिरफतार कर एहमद नगर किला ले जाया गया ये हंतिम मौका था जब उन्हें जेल जाना पड़ा एवं इसी बार उन्हें सबसे लंबे समय तक जेल में समय बिताना पड़ा अपने पूर्ण जीवन में वे नौ बार जेल गए जन्वरी 1945 में अपनी रिहाई के बाद उन्होंने राजग्रो का आरोप जेल गए आयने के अधिकारियों एवं व्यक्तियों का कानूनी बचाब किया मार्च 1946 में पंडित नहरू ने दक्षन पूर्वेशिया का दोरा किया 6 जुलाई 1946 को वे चौती बार कॉंग्रेस के अध्यक्ष चुने गए एवं फिर 1951 से 1954 तक तीन और बार वे इस पद के लिए चुने गए